एक तरफ जहां हिजबुल्ला और इसराइल के बीच युद्ध का खत्रा मनड़ा रहा है वहीं दूसरी तरफ हिजबुल्ला उत्री इसराइल पर पूरी ताकत से ताबर तोड हमले कर रहा है हिजबुला की रणनीती है कि इसराइली सेना पर मान से एक दबाव बनाया जाए जिससे दोनों के बीच में चल रहा ये संगर्ष पूर्ण युद्ध में तब्तील ना हो सके और यही वज़ा है कि इसराइल और लेबनान बॉर्डर हर एक मिनट और हर एक सेकेंड जल रहा है जिसमें हिजबुला के ड्रोन, रॉकेट और मिसाइलें इस पूरे इलाके को जला रहे हैं और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने एक बार फिर से उतरी इज़रैल को दहला कर रख दिया है द़सल हिजबुला ने उत्री इसराइल पर सिलसिलेवाद तरीके से कई हमले किये सबसे पहले उसने इसराइल के Hieron सैटलमेंट पर सीधा हमला किया है उसके बाद उसने बिरैनिट बैरिक्स में IDF की 91 डिविजन के हेड़कोटर पर बंबारी की है हिजबुला का कहना है कि उसने इस हमले में हैवी बुरकन रॉकेट्स का इस्तेमाल किया है हिजबुला के मताबिक उसके ये रॉकेट्स सीधे IDF के हेड़कोटर पर जा लगे हैं जिससे IDF को भारी नुकसान हुआ है और इस हमले के बाद शाम करीब 4.40 मिनट पर बेथ हिलल बैरिक्स में साहेल बटालियन के हेड़कोटर पर ताबढ़तोड हमले किये गए इस हमले में हिजबुला ने IDF पर फलक रॉकेट्स की जड़ी लगा दी जिससे साहेल बटालियन का हेड़कोटर पूरी तरहा से शती ग्रस्थ हो गया और इस हमले के तुरंद बाद मेतुला सेटिलमेंट में भी एक बिल्डिंग पर सीधा हमला हुआ जिसमें IDF ने पोजिशन ले रखी थी हिजबुला का कहना है कि उसने इसराइल के कबजे वाले सीरियन गोलन हाइट्स में भी IDF की 178वी आर्म ब्रिगेड के हेड़कोटर रिवाया बेस पर एक आर्म घाती ड्रोन का जथा फायर किया है और इस हमले में कमांड बिल्डिंग को निशाना बनाया गया जहां पर इसराइली सैने के कट्ठा हो रहे थे हिजबुला का कहना है कि ये हमला भी सीधे IDF पर हुआ है जिसमें उसे भारी नुकसान हुआ है और इसके अलावा बे थिल्लेल बैरिक्स में एक मिलिटरी वरक्शॉप पर भी हिजबुला ने सीधा हमला किया है हिजबुला का कहना है कि उसने कबजे वाले लिबनानी शीबा फॉर्म्स में रुईसा तलकान साइट और अलसेमेका साइट पर दनादन बंबारी की है हिजबुला ने यहाँ पर रॉकेट और कई गोले दागे हैं और इसी कड़ी में हिजबुला के मिलिटरी मीडिया ने एक वीडियो भी रिलीस किया है जिसमें हिजबुला के लड़ाके IDF के एक मेरकावा टैंक और नेमारा आमर्ड रिकावरी वेकल को निशाना बना रहे हैं हिजबुला का कहना है कि उसने इस वाहन पर गाइड़ेड मिसाइल से हमला किया है वहीं हिजबुला के इन हमलों को लेकर अब इसराइली सेना ने भी अपना बयान जारी किया है IDF का कहना है कि 30 जून 2024 को हुए उत्तरी इसराइल पर एक हमले में 18 जवान जखमी हुए है इन में से एक जवान गंभी रूप से घायल हुआ है IDF के मताबिक हिजबुला ने गैलीली पैनहंडेल और उत्तरी गोलन हाइट्स पर कई आत्मगाती ड्रोन से हमला किया और वहीं मेराउन गोलन इलाके में एक विसफोटक से लदा ड्रोन आगिरा जिसमें 18 जवान जखमी हो गए आपको बताते कि बीते दिनों में हिजबुला ने विसफोटक से लदे ड्रोन हमले बढ़ा दिये हैं और इससे पहले हिजबुला ज्यादातर एंटी टैंक गाइडेंड मिसाइल और रॉकेट्स के जत्तों से हमला कर रहा था कि दुँलार जबतातर कि यह ने जब दिनों में हि मा करिजबुला जातरों में य Tu इन ग Фल गुबुला जएमlor कर रहा देज़。 झाल झाल